हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे YouTube channel VMT EduWorld में स्वागत है। आज मैं आप सभी लोगों के लिए web designing and publishing second paper of O level का जो हमारा सेकंड यूनिट है एडिटर, उससे रिलेटेड हम क्वेश्चंस आप सभी लोगों के लिए लेकर के आए हैं। तो आइए हम चलते हैं आज के अपने इस वीडियो पर और देखते हैं कि हम आपके लिए कौन-कौन से सवाल लेकर के आए हैं। आज का हमारा पहला सवाल है, notepad डॉक्यूमेंट का फाइल एक्सटेंशन क्या होता है? What is the file extension of notepad document? हम जो notepad की फाइल बनाते हैं उसका बाय डिफ़ॉल्ट एक्सटेंशन क्या होता है? तो इसका आंसर है option A dot T X T. Notepad क्या है? What is notepad? तो मैं बता दूं कि notepad एक प्रकार का टेक्स्ट एडिटिंग सॉफ्टवेयर है। तो ऑप्शन ए इस सवाल का सही जवाब होगा, अ टेक्स्ट एडिटिंग सॉफ्टवेयर। notepad के सभी दस्तावेजों का चयन निम्न में से किसके द्वारा किया जा सकता है? All the document in notepad can be selected by. Notepad का जो कंटेंट है उसे हम पूरा का पूरा एक बार में कैसे सेलेक्ट कर सकते हैं? ऑप्शन ए इसका जवाब होगा control plus A. Control plus A की मदद से हम notepad के कंप्लीट कंटेंट को एक बार में ही सेलेक्ट कर सकते हैं। notepad दस्तावेज में टेक्स्ट को स्थानांतरित करने के लिए किस शॉर्टकट कुंजी का प्रयोग किया जाता है? Shortcut key used for moving text in notepad document. Notepad document में टेक्स्ट को मूव कराने के लिए हम लोग कंट्रोल प्लस एक्स का इस्तेमाल करते हैं। तो ऑप्शन डी इसका सही जवाब होगा, कंट्रोल प्लस एक्स। notepad दस्तावेज में टेक्स्ट को बदलने के लिए किस शॉर्टकट कुंजी का प्रयोग किया जाता है? तो इसका आंसर है हमारा option C control plus H. Control plus H की मदद से हम टेक्स्ट को रिप्लेस करते हैं अपने notepad डॉक्यूमेंट में।
अगला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सा कमांड फॉर्मेट टैब में पाया जाता है? Which of the following command available in format tab. तो हम आपको बता दें कि यहाँ पे फॉन्ट और वर्ड रैप ये दोनों कमांड आपके फॉर्मेट टैब में पाए जाते हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का जवाब होगा, option C A and B both. Notepad में उपलब्ध टैब की कुल संख्या है। Total number of tab available in notepad. Notepad में कुल पाँच टैब पाए जाते हैं। तो ऑप्शन डी इस सवाल का जवाब होगा, total number of tab is five, option D. Notepad दस्तावेज में फाइंड नेक्स्ट फंक्शन के लिए किस शॉर्टकट कुंजी का प्रयोग किया जाता है? Shortcut key used for find next function in notepad document. Option C इसका जवाब होगा F three. F three function key का इस्तेमाल हम फाइंड नेक्स्ट फंक्शन के लिए notepad में करते हैं। notepad में गो टू फंक्शन के लिए किस शॉर्टकट कुंजी का प्रयोग किया जाता है? Shortcut key used for go to statement in notepad document. तो बता दें गो टू फंक्शन को एक्टिवेट करने के लिए हम लोग notepad में कंट्रोल प्लस जी शॉर्टकट की का इस्तेमाल करते हैं। तो ऑप्शन डी सही जवाब होगा इस क्वेश्चन का, कंट्रोल प्लस जी। यदि notepad में कोई वाक्य स्क्रीन से बाहर निकल रहा है तो कौन सा विकल्प सक्रिय नहीं है? If a sentence is flowing out of a screen in notepad then which option is not active? तो ऑप्शन ए इसका जवाब होगा word wrap. Option A will be the answer of this question. Notepad दस्तावेज में फाइल को सहेजने के लिए किस शॉर्टकट कुंजी का प्रयोग किया जाता है? Which shortcut key is used to save file in notepad document? ये बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है और इसका जवाब है control plus S. Option C इसका जवाब होगा कंट्रोल प्लस एस।
अगला सवाल है, notepad दस्तावेज में फाइल प्रिंट करने के लिए किस शॉर्टकट कुंजी का प्रयोग किया जाता है? Which shortcut key is used to print file in notepad document? ये भी बहुत सरल सवाल है, कॉमन सा क्वेश्चन है ये। Control plus P shortcut key का इस्तेमाल फाइल को प्रिंट करने के लिए हम करते हैं। ऑप्शन डी सही जवाब होगा। notepad दस्तावेज में सहेजी गई फाइलों को खोलने के लिए किस शॉर्टकट कुंजी का प्रयोग किया जाता है? Which shortcut key is used to open saved file in notepad document? तो ऑप्शन ए इसका सही जवाब होगा, कंट्रोल प्लस ओ। जो फाइलें पहले से बनी हुई हैं उन फाइल्स को ओपन करने के लिए हम कंट्रोल प्लस ओ शॉर्टकट की का इस्तेमाल करते हैं। notepad दस्तावेज में नई फाइल खोलने के लिए किस शॉर्टकट कुंजी का प्रयोग किया जाता है? अगर आपको नई फाइल बनानी है तो आप नई फाइल कैसे बना सकते हैं? Very simple question, control plus N का इस्तेमाल हम लोग करते हैं। तो ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का सही जवाब होगा। notepad में किस मेन्यू में वर्ड रैप और फॉन्ट विकल्प पाए जाते हैं? ये बहुत ही अच्छा सवाल है और इसका ऑप्शन ए जो है वो आंसर होगा। जो आपका जो फॉर्मेट मेन्यू होता है notepad में उसमें वर्ड रैप और फॉन्ट विकल्प पाए जाते हैं। तो ऑप्शन ए इसका सही जवाब होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किसके द्वारा notepad लिखा गया था? notepad वाज रिटन बाय, किन्होंने notepad को राइट किया था? ऑप्शन ए इसका सही जवाब है, रिचर्ड ब्रोडई ने notepad को लिखा था। Written by Richard Brodie. Option A will be the answer. निम्न में से कहाँ notepad को पेश किया गया था? Notepad was introduced at at Comdex computer expo. Option A will be the answer. Comdex computer expo में for the first time notepad को इंट्रोड्यूस किया गया था।
निम्न में से notepad है, notepad क्या है? तो ये बहुत ही IMPORTANT QUESTION है। ऑप्शन डी इसका सही जवाब होगा। notepad एक प्रकार का माउस बेस्ड टेक्स्ट एडिटर है, आपका एक कमांड एडिटर है, ये एक प्रकार का ट्रांसलेटर है। तो option D all of the above इस क्वेश्चन का आंसर होगा। notepad++ निम्न में से किस ऑपरेटिंग सिस्टम पर काम कर सकता है? Notepad++ can also run on, तो इसमें हम आपको बता दें कि ये जो notepad++ है ये लाइनक्स, यूनिक्स और मैक ऑपरेटिंग सिस्टम पर भी काम कर सकता है। तो ऑप्शन डी इसका जवाब होगा, all of the above. Last, notepad++ निम्न में से क्या सपोर्ट करता है? notepad++ सपोर्ट्स, तो यहाँ भी ऑप्शन डी सही जवाब होगा। सिंटेक्स हाईलाइटिंग, सिंटेक्स फोल्डिंग और ऑटो कंप्लीशन, ये तीनों आपके जो है notepad++ के फीचर हैं। तो ऑप्शन डी इसका जवाब होगा। सो, uh, फ्रेंड्स, uh, मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो मेरा पसंद आया होगा। आपके जो भी फीडबैक्स हैं, आपके जो, आपकी जो भी क्वेरीज़ हैं वो आप, uh, कमेंट बॉक्स में ज़रूर डालें ताकि हम आपके फीडबैक्स को फॉलो कर सकें और आपकी क्वेरीज़ को सॉल्व कर सकें। अगर आपने अभी हमारा चैनल, अ, सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें।